हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Sushma डिजाइनर में। फ्रेंड, आज की वीडियो है back neck design की। तो इस तरह से निशान मैंने लगाया है, देखिए ग्यारह इंच पे फोल्ड करके मैंने कपड़ा लिया है। तो नीचे से एक लाइन खींच देनी है सी, सीधा करने की। तो लंबाई में मैंने लिया है साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह पे तैयार है। और इधर से मैंने लिया है साढ़े पाँच शोल्डर और आर्म होल भी साढ़े पाँच ही लेंगे क्योंकि डीप नेक में मैंने बनाया है। तो डीप नेक बनाने के लिए साढ़े पाँच ज़्यादा परफेक्ट रहता है। तो चेस्ट का माप करेंगे तो चेस्ट है छत्तीस इंच, तो नौ इंच पे निशान लगाएंगे। कमर बत्तीस, तो आठ पे निशान लगा लेना है इस तरह से। और दो या ढाई इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेना है। अब नेक विड्थ मैंने ढाई इंच लिया है और लंबाई में दस इंच लिया है, तो दस पे निशान लगाएंगे। इस तरह से लाइन को खींच लेना है। नीचे से ब्रॉड में मैंने लिया है तीन इंच। आप और भी ब्रॉड पहनना चाहते हैं तो इससे ज़्यादा ले सकते हैं, साढ़े तीन भी ले सकते हैं। और पाँच शेप में मैंने बनाया है, तो आप लोग और भी कोई डिज़ाइन दे सकते हैं इसमें। देखिए इस तरह से पाँच शेप में मैंने बना लिया है। आर्म होल डेढ़ इंच पे इस तरह से गुलाई दे देनी है, कटिंग करनी है। देखिए इस तरह से कटिंग कर लेनी है। अब मेन फैब नीचे से सीधा कर लेंगे कपड़े को कट करके, इस तरह से कट कर लेनी है। नेक की भी कटिंग कर देनी है इस तरह से। मेन फैब्रिक को बिछाकर अब बैक पार्ट रखते हुए, अस्तर का कपड़ा रखते हुए इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेना है और कटिंग कर देनी है। इस तरह से लाइन को ड्रॉ कर देनी है। अब कटिंग करनी है। फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इस तरह से कटिंग कर देनी है। देखिए इस तरह से मेन फैब्रिक को भी कट कर देना है गले में। अब चलिए सिलाई करते हैं। दोनों फैब्रिक को इस तरह से रखते हुए सिलाई लगा लेनी है गले की। तो मैंने ऐसे ही सिलाई लगाकर ही पलट के ही तैयार किया है। आप लोग बुकरम से भी तैयार कर सकते हैं।
देखिएगा कितना अच्छा फिनिशिंग आया है बिना बुकरम के ही। तो इस तरह से सिलाई को लगा लेनी है। आप लोग भी नई नई डिज़ाइन देखना चाहते हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिलती रहे। इस तरह से फिनिशिंग की सिलाई लगा लेनी है। धागे को कट करके देखिए कितना अच्छा फिनिशिंग आया है। अब मैंने नीचे से भी कमर भी पलट के ही तैयार किया है, तो उल्टा करके फैब्रिक को इस तरह से दोनों फैब्रिक को मिलाते हुए सिलाई लगा लेनी है। देखिए इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। अब पलट देंगे इस तरह से, पलट कर मैंने तैयार कर लिया है। देखिए कितना अच्छा फिनिशिंग आया है। मैंने ये फैब्रिक लिया है कंट्रास्ट में, तो इसकी फ्रिल बनाएंगे। तीन इंच मैंने लिया है विड्थ में और फोल्ड करते हुए इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। इस तरह से फ्रिल बनाएंगे। फ्रिल आप हाथों से भी बना सकते हैं इसी तरह से मोड़ते हुए। इस तरह से मैंने तो पेचकस की सहायता से बनाई है, आप लोग हाथों से भी बना सकते हैं, अच्छी फिनिशिंग आती है। तो इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। देखिए रेडी हो गया। अब एक इंच का मार्जिन लेते हुए इस तरह से निशान लगाएंगे एक एक इंच पे, एक एक इंच पे इस तरह से निशान लगा लेना है। इसी निशान पर रखते हुए आप फ्रिल अटैच करेंगे हम लोग। देखिए इस तरह से फ्रिल को अटैच कर लेना है पूरे गले में। फ्रेंड वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा। कमेंट में आप लोग बताइएगा कैसा लगा वीडियो।
और किस तरह की वीडियो आप लोग देखना चाहते हैं, ये भी बताइएगा। अब फ्रिल पे लगाएँगे लेस, इससे और भी खूबसूरती बढ़ जाती है। देखिए, इस तरह से फ्रिल के ऊपर लगाएँगे लेस। तो इस तरह से लेस को अटैच कर लेनी है। धागे को कट कर देना है और एक सिलाई फिनिशिंग की इधर से लगानी है। तो इस तरह से लगा लेनी है, अच्छे से बैठ जाता है। तो अब लगाएँगे कमर प्लेट्स। इस तरह से कमर प्लेट्स आप लोग लगा लीजिएगा, इससे फिनिशिंग अच्छी आती है। दोनों तरफ़ इस तरह से ही सिलाई लगा लेनी है। धागे को कट करनी है और देखिए कितना अच्छा खूबसूरत डिज़ाइन बनकर रेडी।